असलाम आलेकूम परकातूर फ्रेंट कैसे हो मित वरतों अप लोग खहरा अफ्यत से होंगे माशाल्ला रम स्रीफ की जारत करें कितना खुबसुरत व्यूज है ये इशाकी नमाज के बाद का वीडियो है अभी मैं जहां पर हूँ ये शिबेका वाली साइड है किंग फहाद माशाल्ला चेक करें कितना खुबसुरत व्यूज है ये सामने दार उल्तोहित बिल्डिंग है इसमें रोम होते हैं बहुत और होटल भी हैं खाने के ये देखें ये साइड में ये जमजम का कोलर है और इतर राजी नमाज भी पढ़ते हैं बैटके अब ही मैंने जाना है शिर्का मक्का वाली साइड में जिसे मक्का टावर भी बोलते हैं जो गड़ी वाला टावर है उसको नाम है जम जम टावर लेकिन मैंने जाना है शिर्का मक्का की तरफ यह इशा के बाद बहुत रस है है जब एकदम नमाज कतम होती है न तो रस काफी होता है अर्व शरीफ में कि चेक करें माशाला कितना वफसरत व्यूज है यह देखें सामने गेट नमर 79 नहीं इस गेट से उम्रे के लिए आज एंटरस करते हैं और एकसिट भी सिसी करते हैं कि सामने वह वाइड वाला जो है वह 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 वाश्रूम है यह गेट नमर 80 गेट नमर 79 के सामने 6 नमर यह आगया शिरका मक्का इसमें बहुत खुपसुरत खुपसुरत मॉल है उपर सामने कि एफसी है और इसकी पीछे मनी एकस्चेंज भी है यह शिरका मक्का के अंदर जो अ कि पैसे एकस्चेंज हो जाती है अभी मैंने जाना है कि अपतुल अजीज वाली साइड में यह देखें यहां पर यह एटीम लगा हुए है जिसके पास इंटरनेशनेल कार्ड होता है वह यहां से पैसे भी निकाल लेता है और पीछे इसकी मनी एकस्चेंज बैंक है वहां स अस्थानी इस साइड में रहते हैं इंडिया वाले कपुतर चोग यह सामने चान नमर वर्शुम के बराबर से रास्ता जाता है बहुत कार्डों पर भी लिकवा होता है में इस वाला यह वही रास्ता है अभी मैं आगे हूं यहां पर किंग अब्दुलजीज वाली साइड यह देखें गेट नमबर 891 यहां से मुझे सीधा जाना है अभी तिन नमबर वर्ष्रूम के पास अज़्याद स्ट्रेट वाली साइड पर यह देखें कितने खुपसुरत लग रहा है इनमें से पंके चल रहे हैं पंको में से पानी निकलना बहुत थंड़ पानी होता है एक तम चेल्ट यह देखें कितना खुपसुरत भी होज़े यह गड़ी वाला टावर है इस टावर का नाम है जम जम टावर यह जो सामने देखें नजर आ रहा है आप लोगों को यह गेट नमबर तीन है किंग अब्दुलाजीज इसके बराबर से गेट नमबर तीन है लेकिन यह बड़ा वाला जाता है यह अब्दुलाजीज गेट है लेकिन यह अभी बंद है अभी मैंने जाना है सिदा जाद स्टेट में अपके फ्रेंड जिसने मेरी अभी तक वीडियो देखिये प्लीज नीचे कमेंट करें और लपाग आप लोगों को भी यह जागा देखना नसीब परमाएं अल्ला आफेश झाल झाल झाल